जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिजन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वैल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप देखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा Gmail नंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप Register करके आँगे बढ़ेंगे दोस्तो आज का वीडियो स्टार्ड हो चुका है और आज फिर हम आपको ऐसी Funny Trick के माध्यम से बताने वाले हैं Hindi साहत में आपने देखा होगा कि Net Exam, PGT Exam, TET Exam किसी भी Exam में साहत कारों के उपनाम पूछे जाती है आपसे पूछ दिया जाता है मधुप किसका उपनाम है, कलाधर किसका उपनाम है, है ना बैदनात किसका उपनाम है, त्रिलोचन किसका उपनाम है इस सारे उपनाम पूछे जाते हैं दोस्तों अब इनको याद करना बहुत कठन बात होती है लेकिन आज पूरे याद हो जाएंगे टरेक से ठीक है तो पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है दोस्तों और इसके पहले ठिंदी साहत के टिर्की वीडियो बहुत सारे अपलोड हो चुके है तो उनको जरूर देखना है ठीक है और जो भी हमारे नए साती है वो चैनल को सब्सकाइब करके बेल आइकन को जरूर दवाना है और आपको दोस्तों एक बहुत ही प्यारा अपना वाट्स अफ ग्रोफ है आज का ये वीडियो बनी रहें वीडियो के अंतर तक दोस्तों आपसे पहले टेस्ट करवाया जाएगा आपको बताना होगा प्रस्न का उत्तर और फिर मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊँगा कि आप कभी भूलेंगे ही नहीं कभी पूछा जाए आपसे आपको तुरंत या जाएगा तो आपको बताना है गया प्रसाथ सुकल सनेही का उपनाम क्या है इन्हें क्या कहा जाता है तो दो सेकंड आपको दिये जाते हैं तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा त्रिसूल क्यानी की आनम्मर आपका बिल्कुँ सही है गया प्रसाथ सुकल सनेही का अपनाम क्या है त्रिसूल है ना आपने फिल्मों में देखा होगा कि वो त्रिसूल क्या मारते हैं क्या मारते हैं त्रिसूल मारते हैं कभी-कभी इनका सन्यही भी उपनाम है, त्रिसूली भी उपनाम है, ठीके, ऐसे याद रखना है, दोस्तों अंगला बताना है, मैतली सरण गुप्त का उपनाम क्या है, मैतली सरण गुप्त है, चार बिकल्प है, दो सेकेंड में आपको उत्तर बताना है, मैतली सरण गुप्त दोस्तों इनको राष्ट कभी कहा जाता है आपको पता है यह राष्ट कभी कहा जाता है एक बार है ना अब राष्ट कभी कहा जाता है दोस्तों तो आप ऐसा नहीं समझते कि बहुत बुजर्ग होंगे है ना राष्ट कभी है बहुत कोछ इनने हिंदी सायत के लिए किया होग इसलिए रास्ट कभी कहा जाता है ये बहुत बुजर्ग होंगे जो बुजर्ग हो जाते हैं जीनि रास्ट कभी कहा जाए है ना तो ने हम क्या वोल देते हैं दद्द कि क्या है दद्दा है यानि कि आपका बिल्कुल बी नम्मर सही हो जाएगा दोस्तों ये चीज़ याद रखनी है मैदरिशलंगोप्त के जो उपनाम है वो क्या है वो है दद्दा दद्दा यानि कि बी नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा और इनका एक नाम और पूछा जाते हैं इनके ठीक है अंगला बताना जगनात दास रतनाकर का उपनाम क्या है जगनात दास रतनाकर बहुत ही बढ़िया है दोस्तों तो बताना है चार विकल्प आपके सामने है जडिया कोकिल जकी कैनका कभी तो जगनात दास रतनाकर का जो उपनाम है वो क्या हो जाएगा जकी क्या नाम है जकी आपको पता है जासे जगनात दासरत ना कर और जासे आपका क्या हो जाएगा जकी बहुत ही बढ़िया है कई बार एकजाम में पूछा गया है अधिकांस लोगों को तो पता भी होगा मैंने कई बार आपको बताया है तो जकी यानि सानम मर आपका क्या हो दोस्तों ये क्या करते थे कि बहुत ही बिसिष्ट प्रकार के कभी थे और एक कैन नदी के किनारे पर जाकर के बैठते थे और घंटों बैठते थे कैसे बैठते थे घंटों बैठते थे और कैन नदी का बिल्कुत सुन्दम और मनुरम जो द्रस है उसको देखते थे इसलिए साहित कारों ने इनका उपनाम रख दिया कैन का कभी बोले कैन दी के किनारे जाके वैटते थे तो इनने कहने लगे क्या कैन का कभी किसे केदार नात अगरवाल यानि कि जो आपका बिकल्प नमबर D है वो बिल्कुँ सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो नंददास का उपनाम क्या है नंददास चार बिकल्प है जडिया, कोकिल, कल्पना का लाडला या फिर कलाधर क्या है उपनाम नंददास का उपनाम क्या है नंददास चार बिकल्प है दोस्तो और जल्दी से आपको बताना है आपने देखा होगा कभी-कभी दोस्तो नंद, नंद मतलब क्या होता है? जब बहु अपनी सस्राल जाती तब उसे नंद मिलती है, क्या मिलती है? नंद, एक बार क्या आपने देखा होगा कि नंद बहु की बहुत लडाई होती रहती है, एक बार क्या हुआ? कि जब लडाई ह आपका बिलकुँ सही हो जाएगा, अंगला बताना है दोस्तो बिद्यापती का उपनाम क्या है? कई बार हमने पड़ा है कि बिद्यापती की रचना है पदलता, पताका, पदावली, किर्तिलता, किर्तितंतंती पता का, क्या कहा जाता है इनका उपनाम क्या है मैथिल कोकेल अब एक चीज बताना हम बोलते ना कि यार आपकी आवाज बहुत अच्छी है बिलकुल कोकेल जैसे है ना अब जिसमें बिद्या होगी वो कैसा बोलेगा बहुत मधुर बोलेगा सुन्दर बोलेगा बिलकुल कोकेल जैसे बिद्या जिसमें होगी वो कैसा बोलेगा कोकिल जैसे बोलीगा तो बिद्या पती का उपनाम क्या होगा कोकिल कोकिल यानी बानम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला बताना दोस्तो सुमित्रा नंदन पंत का उपनाम क्या है सुमित्रा नंदन पंत का बताना आपने पड़ा है कि नंद दुलारी बाचपेई ने चायवाद का प्रवर्टक के से माना तो सुमित्रा नंदन पंत को इला चंद्र जोसी ने चायवाद का प्रवर्टक के से माना जैसंकर प्रसाद को रामचंद सुग्ल ने छायवाद का प्रवड़ तक किसे माना तो मुकृधर पांडे को ये question आपसे पूछ ले जाते हैं लेकिन यहाँ पर आपको बताना है कि सुमित्रा नंदन पंत का उपनाम क्या है तो इने कहा जाता है दोस्तो कल्पना का कभी क्या कहा जाता है कल्पना का कभी यानि कि सानमर जी हां दोस्तो सुमित्रा नंदन पंत हम कभी कल्पना करते हैं कि मुझे अच्छे मित्र मिल जाएं सू मित्र मिल जाएं कैसे मित्रे सू मित्र मिल जाएं कल्पना करके देखो कि प्रिम्त्र मिल जाएं. तो कल्पना का कभिय या कल्पना का लाडला जो कहा जाता है दोस्तों वह स्मित्र अंदन पंत को कहा जाता है. ए मत्रणद को बहुतुद Выb करवान आ है कि अगर आपको क्यों कलाप राप्त कर नी है, पहले जाओ संकर जी की पूजा करो है ना फिर आपको क्या हो जाएगी अच्छी बुद्धी आएगी और आप कला प्राप्त कर लेंगे क्या प्राप्त कर लेंगे कला तो जैसंकर प्रिसाथ का उपनाम क्या होगा कलाधर क्या होगा कलाधर यानि कि आपका जो बेकल्प नमबर D है वो बिलकुँ सही हो जाएगा D नमबर ठीके अंगला बताना भारतेंदू का उपनाम क्या है भारतेंदू दोस्तों आपने पढ़ा होगा कि भारतेंदू जी का जन्म हुआ 1850 में ठीके भारतेंदू जी का जन्म हुआ और 1880 में इनकी भारतेंदू योग है ना तो भारतेंदू का उपनाम बताना है और आपको पता होगा दोस्तों कि आज के योग में पूरे बिस्तू में जो भारत है वो क्या है कनया है कनया बोले कलियोग का कनया कौन है बिस्तू में तो हमने बोल दिया भारत कलियोग का कनया कौन है तो भा बहुत अच्छी इनकी पड़ी होगी दोस्तों माटी की मूर्तें माटी की मूर्तें एक रचना पड़ी है मैंने आपको याद करवाया था कि लोग माटी की मूर्तों को ब्रक्ष के नीचे ब्राजमान कर देते हैं माटी की मूर्तों को ब्रक्ष के नीचे ब्राजमान करते तो माटी की मूर्तें ब्रक्ष से राम ब्रक्ष बैनिपुरी की रचना हो जाएगी लेकिन इनका उपनाम क्या है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो कलम बनती है कलम आपने देखी वो क्या बनती है ब्रक्ष की लकडी से बनती है ठीक है तो राम ब्रक्ष बेनी पुरी का जो उपनाम है वो क्या है कलम का जादूगर एक कलम के जादूगर दे दोस्तों क्या कहा जाता है किसे राम ब्रक्ष बेनी पुरी को क्योंकि कलम का ही जादू होता है और कलम का इसे बनती है ब्रक्ष से बनती है ब्रक्ष से अपन लकली काड़ते उसकी कलम बनाते हैं तो याद रख ले ना आनम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो पुस्प पूछा जाता है कि निमन में से बताईये कौन से गरंत में 63 सला Means Всё तो महा पुरान में हैं है ना और दोस्तु आपको पता है कि पुस्पदंत ने अपने आपको उपादी दीती अभीमान मेरू की हैना कभी-कभी पूछा जाता है निमन में से बताईये कि किस कभी ने अपने आपको अभिमान मेरू की उपादी दी थी तो वो दी थी पुस्पदंत ने इसलिए पुस्पदंत का जो उपनाम रख दिया गया वो क्या रखा गया अभिमान मेरू अभिमान मेरू यानि कि जो बी नम्मर है वो बिलकुत सही हो जाएगा और मेरू ये रूजो होते हैं परवत मेरू वहां पर पुस्प बहुत मिलते हैं दोस्तों, विविन परकार की पुस्प मिलते हैं मेरूँ पर, तो अभिमान मेरू, पुस्पदंथ, बीनमर आपका बेलको सही हो जाएगा, ठीक है, है ना, माखलाल चत्रुबेदी, दोस्तों म माख लग गये हाँ पर माखनलाल चत्रवेदी का उपनाम क्या है चार बिकल्ब हैं दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत की प्रतेक आत्मा भारत की एक-एक आत्मा चाहती है कि मुझे रोज माखन मिले रोज माखन मिले भारत की आत्मा एक-एक आत्मा चाहती है कि मुझे म जाता है एक भारतिय आत्मा यानि कि आपका स्थी नंबर बिल्कुल सही है दिकांस लोगों को बिल्कुल सही पता होगा लेकिन वैसे भी याद कलने रिवीजन हो जाएगा केसवदास का उपनाम क्या है दोस्तों केसवदास आपने पढ़ा होगा दोस्तों कि केसवदास जी की एक रचना है राम चंद्रीका राम चंद्रीका इनकी रचना है ये रचना भक्तिकाल भक्तिकाल की रचना है इसलिए केस ओदास को भक्तिकाल और रितिकाल दोनों का कभी कहा जाता है और इनकी राम चंद्रीका जो रचना ये भक्तिकाल की है और इसे क्या कहा जाता है चंदो का प्रेद और दोस्तों आपको पता होगा कि कठिन काब है ना बहुत कठिन होता है केस को सुरक्षित रखना केस केस ठीक है तो केस अधास को कटन काप बकप रेत कहा ज़ता कई बार पूचा गया है अंगला बताना है दोस्तो राजेंद्र बाला गोस का उपनाम क्या है बंग महिला उपन्यास समराठ एक राश्ट्री आतमा या फिर एंध्रियता का कभी राजेंद्र बाला गोस आपने कई बार पढ़ा होगा राजेंद्र बाला गोस का उपनाम क्या है तो क्या है उपनाम क्या है बहुत बढ़िया है ना राजेंद्र बाला गोस इन्हें कहा जाता था बंग महिला है ना यानि की बंगाल की महिला ऐसे याद रखेंगे राजंदर बाला गोस कहा की महिला है बंगाल की महिला ठीक है तो राजंदर बाला गोस का उपनाम क्या होगा बंग महिला है इनको याद रखेंगे बंग महिला इनने कहा जाता बहुत ही बढ़िया है कई बार पूछा गया है अंगला बताना है प्रेमचंद का उपनाम क्या है प्रेमचंद का उपनाम बताना है प्रेमचंद जी है ना आपको पता है कि इन्हें क्या कहा जाता है इनके उपन्यास है सेबा सदन कर्म भूमी गबन गोदान निर्मिला है ना इस सारे के सारे उपन्यास है समराट कहा जाता है उपनाम है इनका उपन्यास समराट प्रेमचंद जी का और इनका एक उपन्यास दोस्तों बहुत बढ़िया कौनसा गोदान गोदान उपन्यास है है ना और यह उपन्यास होते हुए भी दोस्तों इसे ग्रामिड जीवन का महाकाब कहा जाता है अगर कभी आपसे पूछा जाए निम्लमय से बताईए किस उपन्यास को ग्रामीड जीवन का महाकाब कहा जाता है तो वो कहा जाता है गोदान को और गोदान उपन्यास किसका है प्रेमचंद जी का है ठीके अंगला बताना है राजाराम सुकल का उपनाम क्या है आपने चाहे पहली बार नाम सुना हो राजा राम का या किसी ने सुना हो इनका उपनाम क्या है तो दो सेकिन में आप उत्तर चेहन करेंगे और आपका बिल्कुश सही हो जाएगा एक रास्ट्रिय आत्मा एक राश्ट्री आत्मा कहा जाता है दोस्तों राजा राम को किसे कहा जाता है राजा राम को एक राश्ट्री आत्मा कहा जाता है है ना क्योंकि जो भारत का राजा होगा वही तो रास्ट्री आत्मा होगी है ना राजा भारत का राजा होगा वही रास्ट्री आत्मा होगी है ना एक भारती आत्मा एक भारती आत्मा चाहती है कि मुझे माखन मिल जाए एक रास्ट्री आत्मा कौन होगा तो राजा होगा है ना तो राजा राम राजा राम याद रख लेना राजा राम एक रास्ट्री आतमा ठीक है अंगला बता ना गिरजा कुमार माथुर का अपनाम क्या है दोस्तों गिरजा कुमार माथुर आपने रचना बहुत सारी पड़ी होंगी दोस्तों गिरजा कुमार माथुर की भी पड बोले सामने क्यों हो गिर्जा सामने क्यों हो गिर्जा तो मैं बक्त के हूं सामने किसकी रचना होगी गिर्जा से गिर्जा कुमार मातुर अब गिर्जा कुमार मातुर का अपनाम क्या है तो इनका अपनाम है दोस्तो एंद्रियता का कभी एंद्रियता कभी किसे कहा जाता है तो बता देना कि मेरी जो एक इंद्री है, मेरी जो इंद्री है एक वो क्या हो गई गिर गई है, गिर गई है तो गिर्जा कुमार मातोर को एंद्री अताका कभी कहा जाता है, बोले इंद्री या तो यार गिर गई एक्छे ही नहीं होती कोई चीज खाने की पीने की, है ना, इ आपने बहुत सारी चीजें पढ़ी होंगी दुसियन कुमार जी का बताना है'S इन्यास सम्राट अनल कभी या पिर एंद्रीयता का पभी क्या है तो इनका बिल्कूस सही आपने बताया है कि इन्यास सम्राट तो इनकी बहुत प्यासा प्याता है और ये दोसियन्त कुमार जी की है ठीक है ये याद रखना है अंगला बताना है रामधारिसें दिनकर का उपनाम क्या है रामधारिसें दिनकर का उपनाम बताना है कभी सिरोमणी उपन्यास समराठ अनल कभी या फिर आत्माराम तो दोस्तों मैंने आपको कई बार बताया है कि इने कहा जाता है अनल का कभी है ना अनल अनल नहीं अनल मतलब होता है अगनी है ना और अनल मतलब होता है बायू है ना याद रख लेना बायू का कभी कहा जाता है असी रचनाई लिखते हैं कि मानों ऐसा लगता है कि हम बायू में उड़ने लगे हैं है ना अनल तो इन्हें कहा जाता है दोस्तो अनल कभी है ना याद रख लेना अनल कभी कहा जाता है सभी लोग याद रखेंगे ठीके अंगला बताना है तुलशीदास का अपनाम क्या है तुलशीदास तो तुलशीदास को तो सभी पता है दोस्तो कि इन्हें क्या कहा जाता है तुल्शिदास जी को कभी सिरो मनी कभी सिरो मनी यानि कि जो आपका आनम्मर है वो बिलको सही हो जाएगा कभी सिरो मनी कहा जाता है किसे तुल्शिदास जी को आनम्मर आपका बिलको सही आंसर होगा है ना और तुल्शिदास जी रचनाई में आपको याद करवाई हैं, खंड काप याद करवाई हैं, मुक्तक काप सभी कुछ याद करवाई हैं, ठीके, तो तुल्चिदास का कभी सुरूमनी, महाबीर परसाद दुवेदी का अपनाम क्या है, कभी सुरूमनी, उपन्यास समराठ, अनल कभी या फिर आत्मा राम है तो दोस्तों आपको पता होगा कि जो महावीर प्रसाद दुवेदी हैं या फिर महावीर भगवान की बात करें तो महावीर भगवान ने आत्मा की बात करी है महावीर भगवान कहते हैं कि इस तरीर में कुछ नहीं रखा आत्मा का कल्यान करो आत्मा का कल्यान करो तो म एक चेलेंज प्रस्ण है जिसका उत्तर आपको बताना है यामा किसकी रचना है यामा किसकी रचना है रामधारी से दिनकर की महादेवी बर्मा की सुमित्रा नंदन पंत की या फिर अग्ये की तो चार विकल्प है यामा बताना है ये किसकी रचना है चेलेंज प्रस्ण है ठी लिखें, महादेवी बर्मा की है तो लिखें, सुमित्र अंदन पंत की है तो लिखें, अगे की है तो लिखें ठीक है सभी लोग कमेंट में जरूर बताना अपनी उपस्तिती जरूर बताना है और दोस्तो ये WhatsApp नमबर दिया है, WhatsApp नमबर उस पर आपको क्या करना है, Contact करना है, इस पर WhatsApp नमबर पर आपको क्या करना है, Message करना है, आपको उत्रनतर लिंक के मिल जाएगी, ठीक है, और वीडियो को सभी लोग लाइक करके Share करें, Subscribe करें, Bell आइकन को दवाएं, और आज की वीड बता दूँ कि ये जो Self Study Classes इस परकार से जब आप Play Store से करते हैं, तो ये आपका वेल जो है, आईकन उसमें लगा हुआ है, है ना, तो इस परकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है, और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है, ठीक है, तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस परकार से देखेगा, ये Self Study Classes, ठीक है, ये Play Store में आपको Self Study Classes का एप देखने बाला है, ठीक है, ये image उसमें डली है, ये icon, ये logo उसमें डला है, ठीक है, अब दोस्तों इसको install करना है, यहां से आप install करेंगे, ठीक है, अब install करेंगे, तो बहां पर आपको number मांगेगा, Gmail number मांगेगा, तो आपको OTP आएगा, तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे,